Hello friends, this is Himanshu Ranjan. Today I came up with paper number 15 for CMA final, strategy, cost management and decision making. मतलब कि इसे हम लोग बोलते हैं costing, strategic cost management, that means costing for CMA final. Today I am going to discuss paper pattern for CMA final. जो मॉडल टेस्ट आज हुआ ना, उसी को मैं बताने वाला हूं कि कितना नंबर ऑफ क्वेश्चंस था और कितना सेक्शंस में आपका टोटल पेपर को डिवाइडेड था और कौन सा क्वेश्चन कितना मार्क्स का था, कितना इंटरनल चॉइस था और कितना एमसीक्यू था, कितना डिस्क्रिप्टिव था, कितना शॉर्ट नोट्स था और कितना एमसीक्यू टाइप को डिस्क्रिप्टिव में पूछा गया था question answer as a MCQ. Okay friends, let's let's start. Section A, इसमें था आपके पास पूछा था क्वेश्चन, क्वेश्चन था इसमें 10 एमसीक्यू था, हर एक एमसीक्यू 2 मार्क्स का था, ठीक है। ये हो गया set 1। Set B internal choice था आपके पास, आइदर आप 11 टू 80 बनाते और 90 टू 20 बनाते। और ये जो 11 टू 80 था ना, ये एमसीक्यू टाइप था क्वेश्चन, मतलब लॉन्ग क्वेश्चन था, सम्स था, इससे आपको इंटरनल पूछा था, इंटरनल एमसीक्यू था, बड़ा सम था, इससे पूछ रहा था कि इससे कम, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। और ये जो नाइन, ए, हाँ, eighteen, nineteen, sorry, eight, eleven to eighteen था, एमसीक्यू टाइप डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन था, उसको आपको इंटरनल चॉइस से आंसर देना था, ठीक है। और ये जो इलेवन टू एट्टी तक ऐसा ही था। फिर और नाइनटी ट्वेंटी, जो नाइनटीन एंड ट्वेंटी था ना, ये 90 थ्योरी क्वेश्चंस था और 20 भी थ्योरी क्वेश्चंस था, दोनों एट एट मार्क्स का था। आइदर आप इलेवन टू एट्टी बनाते और नाइनटी टू ट्वेंटी बनाते। Okay, let's move to section C, set C. ये भी, इसमें भी इंटरनल चॉइस था, आइदर आप 21 टू 28 बनाते और 29 एंड 30 बनाते हैं। ओके, ये जो, ये जो 21 टू 28 था, ये सम से रिलेटेड एमसीक्यू था, अच्छा बड़ा सम दिया हुआ था और उसको आपको पार्ट बाई पार्ट आंसर पूछा था और जो आंसर आपको करेक्ट लगता था उसको क्लिक करके आंसर आपको क्लिक करके आंसर देना था, ठीक है। और ये जो 20 एंड नाइन, 20 एंड 30, 29 एंड 30 जो था, ये थ्योरी क्वेश्चंस था, एट एट मार्क्स का दोनों क्वेश्चन था। आइदर आप 21 टू 28 बनाते और 20 एंड 30 बनाते। Okay friends, let's move to section D. हाँ, section D, section D compulsory questions था। ये जो सेक्शन डी था ना, एक कंपलसरी क्वेश्चन था, 31 टू 46, मतलब कि 31 से लेकर के 46 तक आपको टोटल एमसीक्यू टाइप सम्स था, मतलब एक सम बड़ा दिया हुआ था और हर एक सम का चार चार एमसीक्यू था, मतलब एट एट मार्क्स में टोटल पेपर को डिवाइड किया, मतलब इस क्वेश्चन को डिवाइड किया था। ऐसा ही मतलब हर एक MCQ approx two two, two two marks का ही था हर एक एमसीक्यू, और डिस्क्रिप्टिव टाइप सम्स था, उसी को आपको पार्ट बाय पार्ट आंसर देना था जो आपको करेक्ट लगता था एमसीक्यू क्लिक करके, ठीक है। Let's move to section E, एक कंपलसरी था और ये शॉर्ट नोट्स था, 47 से जो 50 जो क्वेश्चंस था, ये शॉर्ट नोट्स था, ये थ्योरी था, ठीक है, 4 मार्क्स ईच थ्योरी, ठीक है फ्रेंड्स। मैं आपको बता दूं आज थ्योरी था, इसमें सेट ई में थ्योरी था, ये तो कंपलसरी थ्योरी था, और आपके पास थ्योरी आज पूछा था, सेट बी में भी थ्योरी था और सेट सी में, ये आपके पास चॉइस था। आपके, आपको अगर थ्योरी अच्छा लगता है तो आप यहाँ से सेक्शन बी और सी में भी आप थ्योरी लिख सकते हैं, मतलब टाइप कर सकते हैं लैपटॉप में ही, ठीक है फ्रेंड्स। आज मैं बताया आपको कॉस्टिंग के बारे में फॉर CMA फाइनल की कैसा पेपर पैटर्न था। इससे पहले जितना भी मॉडल टेस्ट हुआ है फ्रॉम द फर्स्ट डे, पहला दिन कॉर्पोरेट लॉ, लॉ का हुआ था, फिर second day corporate financial reporting का हुआ था, फिर उसके बाद एसएफएम का हुआ था, फिर उसके बाद study indirect taxation and custom, मतलब कि GST and custom and FTP का स्टडी मैं डिस्कस कर चुका हूं और टोटल वीडियोस मेरे यूट्यूब पे अवेलेबल है। आप अगर नहीं देखे हैं वीडियो तो प्लीज़ मेरे चैनल पे विजिट करिए, आप प्लेलिस्ट चेक करिए, आपको टोटल वीडियो अवेलेबल हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, और एक बात और बता दूं, अगर आपको ये PDF चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल, चैनल पे आप ज्वाइन करिए, Himanshu Ranjan classes, Himanshu Ranjan classes, आप टेलीग्राम पे जाइए, सर्च करिए Himanshu Ranjan Classes, आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। आप वहाँ पे जाकर के ज्वाइन करिए ताकि आपको ये PDF डाउनलोड कर सके। अगर आपको चाहिए तो आपको तो ज्वाइन करना ही होगा, ठीक है फ्रेंड्स। और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करें एंड लाइक भी करें and most important please subscribe my channel. Thank you.